इराक के पूर्व राश्टरपती सद्दाम हुसैन की बड़ी बेटी रगद हुसैन जब स्कूल में पढ़ती थी तो उनकी शादी हो गई तब उनकी उम्र महस 15 साल थी शादी के वक्त इराक और इरान में जंग चल रही थी फरवरी 1996 में पचीस साल की उमर में रगद ने अपने परिवार वालों के कहने पर तलाक लिया और तलाक के दो दिन बाद उनके पती की हत्या कर दी गई रगद की शादी सद्दाम हुसैन के चचेरे भाई हुसैन कैमिल अलमाजिद से हुई थी हुसाइन कैमल तब सद्दाम हुसाइन की सुरक्षा में लगे थे सद्दाम की दूसरी बेटी राना सद्दाम की शादी भी हुसाइन कैमल के भाई सद्दाम कैमल अलमाजिद से हुई थी दोनों बेटियों की शादी, तलाक और इनके पतियों की हत्या की बहुत ही दुखांत कहानी है 2018 में रगद सद्दाम हुसैन का नाम ततकालीन इराकी सरकार ने Most Wanted की लिश्ट में डाल दिया था रगद सद्दाम हुसैन ने अल अरबिया को दिये इंटर्व्यू में अपने निजी जीवन की कई एहम बाते कही हैं रगद से पूछा गया कि इस शादी के लिए उन्हें उनके पिता सद्दाम हुसैन ने दबाव डाला था या उन्होंने अपने मन से शादी की थी जवाब में रगद ने कहा, मेरे पिता ने अपने पांच में से किसी भी बच्चे पर शादी के लिए दबाव नहीं डाला उनकी बेटियों के लिए किसी ने शादी के लिए प्रस्ताव रखा भी तो उन्होंने हम लोगों से पूछा कि क्या करना है उन्होंने पूरी आजादी दी थी मैं तब किशोरी थी गर्मी के दुपहर का वक्त था मेरे पिता ने दर्वाजा खटखटाया और रूम में आये मैं जपकी ले रही थी और उन्होंने बहुत प्यार से जगाया वो मेरे बगल में बिस्तर पर बैठ गए उन्होंने हाल-चाल पूछा फिर उन्होंने पूछा कि तुम्हरा एक प्रेमी है उन्होंने उसका नाम भी बताया रगद ने कहा कि शादी तो परिवार के भीतर ही होनी थी इसलिए ये बहुत असहज स्थिती नहीं थी उन्होंने कहा मेरे पिता ने कहा कि मेरे पिता के रक्षा दल में थे, इसलिए उनकी मुलाकात सब्दाम हुसेन से रोज होती थी, मेरे पिता बाकी के अंग रक्षकों को लंच पर बुलाते थे, जिसमें ये भी शामिल रहते थे, हम दोनों एक दूसरे को प्यार करने लगे थे, मेरी मा को पता था, तब मैं बच के पक्ष में नहीं थे, लेकिन मैंने पढ़ाई पूरी की, शायद मेरे पती ने ऐसा इश्या के कारण किया हो, इराक में तब सुरक्षा को लेकर कोई दिक्कत नहीं थी, इसलिए स्कूल नहीं जाने देने की जिद करने के पीछे, ये कोई कारण नहीं हो सकता था, हाला कि म मेरे पती मुझे प्यार और आदर दोनों देते थे, वो मेरे माता पिता का भी आदर करते थे, मेरे पिता मुझसे बेपनाह मोहबत करते थे, इसकी तुलना किसी से नहीं की जा सकती, उन्होंने जितना प्यार दिया, उसकी तुलना ना तो पती से की जा सकती है और ना ही मेर और घल था, वहाँ भी हम लोग आ जा सकते थे, एक दिन मैं स्कूल नहीं गई क्योंकि भारी बंबारी हुई थी, मेरे पिता सेना की ड्रेस में आये और बोले कि तुम स्कूल क्यों नहीं गई, मैंने युद्ध के खतों को लेकर कहा, तो उनका जवाब था कि इराग के बाकी बच्चे भी तो स्कूल जा रहे हैं, तुमको भी जाना चाहिए। उन्होंने कहा कि अगर तुम स्कूल जाओगी, तो स्कूल में पढ़ने वाले बाकी के बच्चों का साहस बढ़ेगा, तुम्हें उनका भी ख्याल रखना चाहिए। मेरे पती से भी बहस होती थी। रगद ने अपने पती हुसाइन कैमेल और पिता सदाम हुसाइन के रिष्टों में आई करवाहट पर भी बात की। रगद ने कहा, मैं कोई अकेली नहीं थी जिसके पती मारे गए। तब इराग में बड़ी संख्या में महिलाओं ने अपने खराबा होगा, ऐसा परिवार के बीच ही होता, इसलिए मैंने उनके इराग छोड़ने के फैसले का समर्थन किया। इस प्रेस कांफरेंस में हुसाइन कैमल ने सद्दाम हुसाइन के खिलाफ बोला था। हुसाइन कैमल ने कहा था कि उनके जॉर्डन आने से सद्दाम का शासन हिल गया है। कैमल ने इराग के सैनिकों से सत्ता परिवर्तन के लिए तयार रहने को कहा था। हुसाइन कैमल अल माजिद 1995 में अगस्त महिने के दूसरे हफ़ते में इराक छोड़ कर जॉर्डन आ गए थे। दोनों भाईयों के साथ इनकी पत्नी रगत और राना भी थी। दोनों भाई तब सदाम हुसाइन के बड़े विश्वास पात्र और सेना का पूरा काम देखते थे। कहा जाता है इ इसे लेकर सदाम हुसाइन खासे नाराज थे। तब अमरीकी राष्ट्रपती बिल्क लिंटन ने किंग के फैसले का स्वागत किया था। इसके जवाब में रगत कहती हैं मेरे पती का सितारा बुलंद हो रहा था। मेरे पिता के बाद वे इराक में दूसरे नंबर की हैसिय रखने लगे थे। उनकी एक भूमिका थी। ऐसा परिवार से करीबी संबंध के कारण था। उनमें निर्णा लेने की क्षमता थी। उनमें वो साहस था कि हर भूमिका को ठीक से निभाएं। मुझसे शादी से पहले ही वो इस मामले में आगे बढ़ रहे थे। जब हमारी शादी हुई तब हुसाइन कैमल स्पेशल सिक्योरिटी के प्रभारी थे। जब इरान से जंग हुई तो उसमें शामिल फौज के भी हुसाइन कैमल ही प्रभारी थे। इसी फौज की जिम्मेदारी सदाम हुसाइन की सुरक्षा की थी। उन पर पूरे देश की सुरक्षा क जिम्मेदारी थी हुसाइन कैमल से तलाक के बारे में रगद ने कहा हुसाइन इराक छोड़ने के बाद चीजों को जहल नहीं पाए एक महिने में ही इसका अंदाजा हो गया था तलाक का फैसला फरवरी 1996 में इराक लोटने के एक दिन बाद ही ले लिया था मैंने अपने पिता से बाद की और फैसला किया मेरे पिता बहुत दुखी थे उनसे लंबी बाद चीथ हुई थी वो इतने ज्यादा दुखी थे कि बात करने की स्थित में ही नहीं थे इस दोरान मेरे भाई भी थे और वहीं फैसला हुआ कि हमें तलाक लेना है जॉर्डन से लोटने के तीन दिन बाद ही हुसाइन कैमिल अलमाजिद और उनके भाई सद्दाम कैमिल अलमाजिद की हत्या कर दी गई सद्दाम कैमिल की शादी सद्दाम हुस हुसेन की भी भूमिका थी रगत कहती हैं जब मेरे पती की हत्या हुई तो मैं 25 साल की थी जितना दुख हुआ वो बता नहीं सकती मेरे पिता को भी इसका एहसास था और उन्होंने मुझे सहारा देने की भी कोशिश की 2003 में एराक में अमरीका के हमले के बाद रगत जॉर्डन चली गई थी और तब से वही हैं